जब हम निवेश करते हैं ना तो उसे हम हमेशा कंपेयर करके देखना चाहते हैं, क्योंकि पैसा लगा रहे हैं और हमें भी पता करना है कि जो हम डिसीजन ले रहे हैं वो सही है या नहीं। एक तरह से इस तरह का मुकाबला ही करते हैं ना, हम देखना चाहते हैं ये निवेश तगड़ा है ना, रिटर्न देने के मामले में ये कैसा है, कहीं हम फंस तो नहीं जाएंगे ना इसमें, अच्छा रिटर्न तो मिलेगा, तो किसमें कितना है दम, यही मुकाबला मैं आपके लिए लेकर आती हूँ। मैं हूँ प्रियंका संभव और आज हम फोकस करने वाले हैं फिक्स्ड डिपॉजिट के निवेश पर। तो दो तरह के FD हैं निवेश के बाजार में, एक है बैंक फिक्स्ड डिपॉजिट और दूसरा है कंपनी के FD जिसे हम कहते हैं कारपोरेट FD। तो चलिए मुकाबला तो करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड देते हैं और बताते हैं कि फिक्स्ड डिपॉजिट में अभी क्या चल रहा है। ब्याज दरों को हमने लगातार बढ़ते हुए देखा। आरबीआई ने जो है मई से लेकर अभी तक पांच बार रेपो रेट यानी वो जिस दर पर कर्ज देती है उसे बढ़ा चुका है और ये वृद्धि अब हो गई है दो दशमलव दो पांच फीसदी तक की, यानी मई से लगातार बढ़ते बढ़ते पांच बार। इसका असर हमने क्या देखा कि बैंक ने दो चीजें की हैं। बैंक ने कर्ज जो है वो महंगा देना शुरू कर दिया है और साथ में अच्छी बात यह हुई है कि जो लोग फिक्स्ड डिपॉजिट करते हैं उनके लिए भी ब्याज बढ़ रहा है। तो आठ महीने में करीब करीब हम सब ने देखा है कि, कि बैंकों की जो FD है इसमें जो ब्याज दर है वो छह बार, आधा दर्जन बार बढ़ चुकी है और ऑलमोस्ट तीन परसेंट तक बढ़े हैं अलग-अलग बैंकों ने अलग-अलग अनुपात में, लेकिन तीन परसेंट तक का ज्यादा रिटर्न अब बैंक एफडीज आपको दे रही हैं। अब समझते हैं कि FD पर ये ब्याज क्यों बढ़ रहा है, इसके पीछे एक वजह है। आरबीआई के आंकड़े हमें बता रहे हैं कि जो कर्ज है वो सत्रह दशमलव नौ फीसदी बढ़कर एक सौ तीस लाख करोड़ रुपए पर रहा है। और इसी के सामने जब आप देखते हैं कि जमा की रफ्तार कैसे बढ़ी है तो वो केवल नौ दशमलव आठ फीसदी बढ़ी है। अब कर्ज की मांग बढ़ रही है, इस मांग को बैंक कैसे पूरा करेंगे? बैंक इन्हीं जमाओं से तो पूरा करेंगे और इसकी रफ्तार देखिए कितनी धीमी रही है। तो बैंकों को चाहिए ज्यादा जमा और वो क्या कर सकते हैं, वो अपने बैंक FD को और लुभावना बना सकते हैं और वही कर भी रहे हैं और इसमें बार-बार हम बढ़त देख रहे हैं। तो कर्ज की मांग को पूरा करने में जो दिक्कत आ रही है उसकी आपूर्ति के लिए हम फिक्स्ड डिपॉजिट को देख रहे हैं कि इसमें काफी चमक आ गई है। कोई मैराथन दौड़वा रहा है, कोई स्पेशल ऑफर्स लेकर आ रहा है और अब क्या हो रहा है कि इस दौड़ में फाइनेंस कंपनियां और उनकी कंपनियों की FD यानी कॉर्पोरेट FD दोनों आसपास दौड़ रही हैं कि कौन ज्यादा आपको रिटर्न देगा। तो सबसे पहली बात हम जो निवेश में देखना चाहते हैं वो है रिटर्न। तो ये रहा रिटर्न का पूरा चार्ट आपके सामने और ये आपको बता रहा है कि अभी फिक्स्ड डिपॉजिट किस तरह के रिटर्न दे रहे हैं। बैंकों में फिक्स्ड डिपॉजिट सात दिन की छोटी अवधि से लेकर दस साल के लिए किए जा सकते हैं और तीन परसेंट से लेकर के सात दशमलव दो पाँच परसेंट तक का रिटर्न अभी मिल रहा है। सरकारी बैंकों में पीएनबी सबसे ज्यादा ब्याज अभी दे रहा है, सात दशमलव दो पांच फीसदी का ब्याज यहां पर मिल रहा है। और यहां पे जो सीनियर सिटीजन FD कर रहे हैं उन्हें तो 7.25 से भी ज्यादा, पौने आठ फीसदी का ब्याज मिल रहा है, क्योंकि सीनियर सिटीजन्स को हमेशा जो ब्याज रेगुलर कस्टमर्स को मिलता है उनसे ज़्यादा ब्याज मिल रहा है। तो पीएनबी सबसे आगे है। इसके बाद नंबर आता है, पीएनबी के बाद नंबर आता है एसबीआई का, और एसबीआई भी बहुत उच्चतम ब्याज, अच्छा ब्याज दे रहा है। अधिकतम ब्याज है छः दशमलव सात पाँच फीसदी तक का ये दे रहा है, और बुजुर्गों को तो सात दशमलव दो पाँच फीसदी का ब्याज एसबीआई में मिल रहा है। अब कारपोरेट FD की बात करें तो मजबूत क्रेडिट रेटिंग वाली कंपनियां एक से पांच साल की FD पर सात से आठ दशमलव एक तीन फीसद तक का सालाना रिटर्न दे रही हैं। फिलहाल देखें तो श्रीराम फाइनेंस सबसे अधिक यहां पर जो है आपको ब्याज देते हुए आठ दशमलव एक तीन फीसद का ब्याज ऑफर कर रही है। और इसी तरह ये कंपनियां भी करीब आधा फीसद अतिरिक्त ब्याज सीनियर सिटीजन्स को देती है। तो श्रीराम फाइनेंस के FD में बुजुर्गों को आठ दशमलव छः तीन फीसद का ब्याज मिल रहा है। एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस और आईसीआईसीआई होम फाइनेंस ये दोनों ही करीब साढ़े सात फीसदी का ब्याज दे रही हैं और वरिष्ठ नागरिकों को चौथाई फीसदी ज्यादा रिटर्न यहां पर भी मिल रहा है। कुछ कंपनियां स्पेशल ऑफर में आधा फीसद तक अतिरिक्त ब्याज भी दे रही हैं, यानी वो स्पेशल एफडीज लेकर आ रही हैं। लेकिन ध्यान रहे इनकी रेटिंग बहुत अहम हो जाती है। कम रेटिंग वाली कंपनियां जो होती हैं ना वो ज़्यादा से ज़्यादा ब्याज ऑफर करती हैं, लेकिन फिलहाल हमने अच्छी रेटिंग वाली कंपनियों का ये ब्याज का आपके लिए ग्राफ बनाया है। फिक्स्ड डिपॉजिट के निवेश से जुड़ा हुआ एक बहुत ही अहम फैक्टर है, वो है रिस्क फैक्टर, यानी आप जो पैसा लगा रहे हैं उसमें जोखिम कितना है। बिल्कुल भी कोई जोखिम नहीं लेना चाहता है। तो इस बात को समझिए कि जब आप किसी बैंक, पीएसयू बैंक या निजी बैंक के FD में निवेश करते हैं तो ये आरबीआई के अधीन आते हैं, यानी आरबीआई इनका रेगुलेटर है, आरबीआई इन पर निगरानी रखता है। लेकिन जब बात आती है कॉर्पोरेट FD की, यानी निजी कंपनियों की FD की, तो इसमें जो है ये आरबीआई के अंतर्गत नहीं आते। वो जो कंपनी होती है उनका ही मैनेजमेंट उसको देखता है, वो ये आरबीआई के अंतर्गत नहीं आते। तो इसमें आपको रेटिंग चेक करनी बहुत ज़रूरी हो जाती है। जब भी निजी कंपनियां अपनी FD लाती है ना, उसमें अपनी उस कंपनी की एक रेटिंग भी होती है जिसे आपको ज़रूर चेक करनी चाहिए। और ये रेटिंग कितनी होनी चाहिए? एए या ट्रिपल ए रेटिंग होनी चाहिए। अगर एए और ट्रिपल ए रेटिंग से कम होती है किसी भी कंपनी की रेटिंग, तो ये समझ आइए कि वो आपको बहुत ज़्यादा ब्याज देंगे, क्योंकि उनको निवेशकों को खींचना है अपनी ओर। तो जितना ज़्यादा ब्याज वो दे रही है उनकी रेटिंग को ज़रूर चेक कीजिएगा, और ए ए और ट्रिपल ए से वो नीचे है तो वहाँ पर आपके पैसे को जोखिम हो सकता है।
बैंक FD पर आरबीआई के नियमों का पालन किया जाता है। अगर मान लीजिए कि बैंक दिवालिया हो जाता है और ऐसी स्थिति पहुंच जाती है कि वो लोगों के पैसे लौटाने की स्थिति में नहीं है, तो FD की पाँच लाख रुपए तक की रकम सुरक्षित रहती है। इसके लिए deposit insurance and credit guarantee corporation यानी डीआईसीजीसी के जरिए बीमा कवर मिलता है। डीआईसीजीसी जो है वो आरबीआई की ही सहायक इकाई है। लेकिन कंपनी FD में आपको इस तरह का कोई भी बीमा का कवर नहीं मिलता है। अगर कंपनी दिवालिया हो जाती जिसका FD है या डूबती है तो आपके FD का पैसा वापस मिलना मुश्किल हो जाता है। तो रिस्क फैक्टर में कहीं ना कहीं बैंक की FD ज़्यादा सुरक्षित दिख रही है। लेकिन इसका मतलब हम ये नहीं कह रहे कि कॉर्पोरेट FD सारे ही बहुत ही जोखिम है। मजबूत क्रेडिट रेटिंग वाली FD को अगर आप चुनेंगे तो कंपनी FD भी है तो वो आपके लिए अच्छी साबित हो सकती है। अब समझते हैं इन दोनों पर टैक्स कैसे लगता है। बैंक FD से होने वाली आय निवेशक की सालाना आय में जुड़ जाती है और उसके स्लैब के हिसाब से उस पर उसको टैक्स का भुगतान करना होता है और यही रूल कारपोरेट FD में भी अप्लाई होता है। जो भी रिटर्न आपको मिलता है वो आपकी आय में जुड़ जाएगा और फिर स्लैब के अनुसार आप उसको पेमेंट करते हैं अपने टैक्स को। लेकिन दोनों ही निवेश पर टीडीएस का नियम अलग है। बैंक FD की सालाना ब्याज जो है वो चालीस हजार रुपए से जब अधिक होती है तो बैंक दस फीसदी टीडीएस काटेगा और सीनियर सिटीजन के लिए ये पचास हजार रुपए की रकम है। अगर आप बैंक को पैन का ब्यौरा नहीं देंगे तो टीडीएस बीस फीसदी कटेगा, यानी दस की जगह बीस कटेगा। लेकिन कंपनी FD में ये रकम हो जाती है केवल पाँच हजार, पाँच हजार रुपए से ऊपर की आय पर टीडीएस लागू हो जाता है कंपनी FD में। तो टीडीएस के मामले में हम देख रहे हैं कि कंपनी की FD जो है वो पीछे है। अच्छा, बैंक लेकर आते हैं टैक्स सेवर FD भी। अब अगर टैक्स सेवर FD पाँच साल की ड्यूरेशन की होती है वो चुनते हैं तो डेढ़ लाख रुपए तक के निवेश पर धारा एटी सी की छूट के तहत आप कटौती का लाभ भी आपको मिलेगा। लेकिन सारे रेगुलर एफडीज में नहीं मिलता, वो केवल टैक्स सेवर FD में मिलता है। तो टैक्स के फ्रंट में यहाँ देखिए चालीस हज़ार पर ही जो है वो आपका दस फीसद टैक्स चालीस हज़ार के ऊपर की रकम पर कट रहा है, लेकिन कंपनी FD में पाँच हज़ार रुपये से ज़्यादा। तो कहीं ना कहीं टैक्स के मोर्चे पर भी बैंक FD जो है वो बाजी मारती हुई नजर आ रही है। तो बैंकों की तुलना में कॉर्पोरेट FD आपको ज़्यादा ब्याज अभी बाजार पे दे रही हैं और इसलिए वो लुभावनी भी लग सकती हैं आपको। लेकिन ध्यान रहे कि अभी हमने देखा कि रिस्क और टैक्स के फ्रंट पर कॉर्पोरेट FD एक कदम बैंक FD से पीछे हैं। लेकिन एक्सपर्ट क्या कहते हैं, अगर आपको बैंक के फिक्स्ड डिपॉजिट और कॉर्पोरेट FD के बीच में चुनाव करना है तो certified financial planner Jitendra Solanki आपको बता रहे हैं कि आपको क्या करना चाहिए। तो फाइनल वर्डिक्ट हमारे एक्सपर्ट जितेंद्र सोलंकी का।
दोनों में अगर मुझे दोनों में बेहतर करना हो तो रिटर्न के पॉइंट ऑफ व्यू से कॉर्पोरेट FD बेहतर होते हैं, लेकिन रिस्क के मामले में थोड़ा सा पीछे हो जाते हैं। तो अगर मुझे निवेश करना है तो मैं शायद 20% कारपोरेट FD चूज करूँगा और सत्तर अस्सी परसेंट मैं बैंक फिक्स्ड डिपॉजिट चूज करूँगा। तो मेरे हिसाब से दोनों में संतुलन बनाना बहुत जरूरी है। दोनों को अगर मैं कंपेयर करूँगा, एक को अगर मैं ऊपर रखना चाहूँगा तो किसी ना किसी पैरामीटर पे आ, दोनों में से एक इंस्ट्रूमेंट नीचे चला जाएगा। तो अगर मुझे संतुलन बनाना है और मुझे रिटर्न भी देखना है और सेफ्टी भी देखनी है तो मैं 20 से 30 परसेंट कॉर्पोरेट FD में निवेश करूँगा और बाकी मैं बैंक फिक्स्ड डिपॉजिट में करूँगा। मेरे हिसाब से यही एलोकेशन बेहतर होगा।
तो जितेंद्र जी कहीं ना कहीं एक बहुत ही बैलेंस जवाब दे रहे थे कि आप दोनों के बीच में एक बैलेंस रखिए, लेकिन इसके बाद हमने इनसे ये पूछा कि बैलेंस तो रखेंगे लेकिन दोनों में से अगर चुनना हो तो क्या वो आधार हो जिसके आधार में हम एक को चुनें। तो आइए सुनते हैं क्या कहा जितेंद्र सोलंकी ने।
बैंक FD सेफ है और सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू से भी अगर आप देखें तो आरबीआई द्वारा पाँच लाख तक आपका जो है गारंटी होता है, जो कॉर्पोरेट फिक्स्ड डिपॉजिट में आपको नहीं मिलता है। दूसरी तरफ अगर पाँच साल की आप फिक्स्ड डिपॉजिट देखते हैं तो उसमें आपको टैक्स बेनिफिट भी मिलता है, एटीसी के दायरे में भी आती है। और दोनों में अगर हम टैक्सेशन की बात करें तो सेम टैक्सेशन लगता है। तो मुझे अगर एक परसेंट ज्यादा मिल रहा है तो क्या मैं एक परसेंट के लिए वो रिस्क फैक्टर लेना चाहूँगा? मुझे सिर्फ ये सोचना है। आज की डेट में अगर बैंक फिक्स्ड डिपॉजिट आपको सात परसेंट दे रहा है, कॉर्पोरेट फिक्स्ड डिपॉजिट अगर आपको आठ परसेंट दे रहा है, तो क्या वो एक परसेंट का रिस्क बेहतर होगा? हाँ, अगर मैं नौ परसेंट की कॉर्पोरेट फिक्स्ड डिपॉजिट पे जा रहा हूँ तो उसका रिस्क फैक्टर ज्यादा होगा। वहाँ पे मैं चाहूँगा कि वहाँ पे बैंक फिक्स्ड डिपॉजिट को चुना जाए। तो रिस्क फैक्टर सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है कि आप कितना उसको समझते हैं और कॉर्पोरेट फिक्स्ड डिपॉजिट के लिक्विडिटी को आप समझते हैं। और कॉर्पोरेट फिक्स्ड डिपॉजिट में आप तभी निवेश करेंगे जब आपका थोड़ा सा जो अवधि है वो लंबी होगी। एक साल डेढ़ साल के लिए आप कॉर्पोरेट फिक्स्ड डिपॉजिट में निवेश नहीं करेंगे। मेरी राय में वो ऑप्शंस कम मिलते हैं। कॉर्पोरेट फिक्स्ड डिपॉजिट का जो अवधि होती है वो थोड़ी सी लंबी होती है।
तो वर्डिक्ट साफ है कि रिस्क जो है वो तय करेगा कि क्या आप अपने निवेश में रिस्क ले सकते हैं। अगर ले सकने की स्थिति में हैं तो शायद कॉर्पोरेट FD जहां आपको ज़्यादा रिटर्न मिला है उसे चुन सकते हैं, लेकिन हाँ उसमें उस कंपनी की रेटिंग आपको ज़रूर देखनी है, तभी निवेश का फैसला लें। तो रिस्क के बिना पर आप चुनिए कि कौन सा निवेश आपके लिए बेहतर होगा, बैंक FD या कॉर्पोरेट FD। मुकाबला में मेरे साथ इतना ही। Bye bye.